हाय दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आज हम बात करेंगे अपनी मार्केट न्यूज़ की और मार्केट न्यूज़ में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ टॉप टेन कंपनियाँ जिसके अंदर सबसे ज़्यादा Profit बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि वो टॉप टेन कंपनी जो सबसे ज़्यादा Profit बनाती हैं एक साल के अंदर। और यहाँ पर आप समझेंगे कि कैसे इन कंपनियों के अंदर आप इन्वेस्टमेंट करके मालामाल हो सकते हैं, क्योंकि ये वो टॉप टेन कंपनियाँ हैं जो ईयर बाय ईयर अपने Profit को टॉप टेन कंपनी बनाने के लिए जद्दोजहद करती हैं। यानी कि देश की वो दस कंपनियाँ जहाँ सबसे ज़्यादा Profit बनता है। यानी कि सबसे पहले जो नाम आ रहा है वो है ओएनजीसी का, और ओएनजीसी के अंदर जो नेट Profit निकलता हुआ दिखाई दे रहा है वो है लगभग चालीस हज़ार करोड़ के नियर बाई का। यानी कि ये कंपनी हर साल लगभग चालीस हज़ार करोड़ का नेट Profit बना लेती है। और उसके साथ साथ ओएनजीसी का जो लास्ट प्राइस ट्रेड होता हुआ दिखाई दे रहा है वो 149 का है, जो आज के दिन का लगभग 3.25 परसेंट तक नीचे गिरता हुआ दिखाई दे रहा है। दूसरा, ये हर साल मनी रत्नम कंपनी, क्योंकि oil and natural gas company limited एक मनी रत्नम कंपनी है जिसके अंदर आपको कंटिन्यूसली बहुत बढ़िया रिटर्न मिलते रहते हैं। और यहाँ सबसे बड़ी चीज़ ये है कि इस समय ये कंपनी एक साल के अंदर सबसे ज़्यादा Profit बनाकर नंबर वन पर टिकी हुई है। उसके बाद नाम आता है रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड का, जिसके अंदर अगर आप देखेंगे तो बाईस सौ तीन रुपये का इसका इस समय प्राइस चलता हुआ दिखाई दे रहा है। और अगर नेट Profit की बात करें जो ये एक साल में बनाते हुए दिखाई दे रहे हैं वो लगभग उनतालीस हज़ार करोड़ का है। यानी कि एक साल के अंदर ये करीब उनतालीस हज़ार करोड़ का नेट Profit बनाते हुए दिखाई दे रहे हैं, जो सेकंड पोजीशन पर आते हुए नजर आ रहा है। उसके बाद टीसीएस का नंबर आता है, जो टीसीएस को अगर आप देख पाएंगे तो यहाँ पर यह कंपनी लगभग अड़तीस हज़ार करोड़ से ज़्यादा का नेट Profit बनाती हुई दिखाई दे रही है। उसके बाद टाटा स्टील का नंबर आता है, जिसका लास्ट प्राइस अगर आप कैलकुलेशन में लें तो एक सौ दो रुपये का बहुत ही रीजनेबल प्राइस है। लेकिन इस समय जो टाटा स्टील तैंतीस हज़ार करोड़ का नेट Profit दिखाती है। ये सभी कंपनियों के अगर आप प्राइस कैलकुलेशन में लेंगे तो यहाँ पर आपको एक चीज़ नज़र आएगी कि इन कंपनियों की जो प्राइस है उतनी ज़्यादा बड़े नहीं है, लेकिन रिलायंस इंडस्ट्रीज़ और टीसीएस के प्राइस बहुत ज़्यादा है। जैसे अगर आप ओएनजीसी का प्राइस लेंगे 149 का है, लेकिन ये आपको साल भर Dividend देते रहते हैं। रिलायंस इंडस्ट्रीज़, टीसीएस ये प्राइस में भागते रहते हैं। टाटा स्टील हो गया, इंडियन ऑयल एंड ये आईओसी इंडियन ऑयल, इसके अंदर तो आप समझिएगा कि प्राइस इतना रिफ्लेक्शन नहीं देता जितना कि एक साल के अंदर ये Dividend दे देकर आपकी झोली भर देता है। चौबीस हज़ार करोड़ से ज़्यादा का नेट Profit निकलता हुआ दिखाई दे रहा है। वहीं एचडीएफसी बैंक में जीरो आता हुआ नज़र आ रहा है। मे बी कोई कैलकुलेशन मिस्टेक होगी तो इसीलिए डाटा भी रिफ्लेक्ट होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। लेकिन धीरे धीरे ये आते हुए दिखाई देंगे। लेकिन उसके बाद जो नंबर आ रहा है वो इन्फोसिस का नंबर आ रहा है, लगभग 1380 का इसका टारगेट जो इस समय प्राइस चल रहा है, 21,000 करोड़ का नेट प्रॉफिट एक साल में बनाती हुई दिखाई दे रही है। उसके बाद वेदांता लिमिटेड जो हर साल आपको Dividend भी देता है, बहुत बढ़िया Dividend देता है, और इन्फोसिस को आप सभी जानते हैं किस हिसाब से Dividend देता है। उसके बाद पावर ग्रिड कॉरपोरेशन यानी कि आरएसी का एक दूसरा साथी जिसके अंदर बढ़िया रिटर्न मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। ये भी इसकी जो रेंज है वो भी ऑन एंड अराउंड अगर आरएसी और पावर ग्रिड कॉरपोरेशन को लेंगे तो अपने आप में बहुत बड़े शेयर हैं जो Dividend देकर पूरे साल आपकी झोली भर देते हैं और जाने कब ये Bonus दे दें उसकी तो समझिएगा। लगभग दो हज़ार सोलह में और उसके बाद अगर आप देखेंगे अभी रिसेंटली भी इन्होंने Bonus दिया था, तो डेफिनेटली ये समझ सकते हैं कि इन शेयरों के अंदर क्योंकि सरकारी कंपनी है पावर ग्रिड कॉरपोरेशन, तो यहाँ पर भी बहुत बढ़िया Dividend और Bonus मिलता ही रहता है। उसके बाद नंबर आता है जेएसडब्ल्यू स्टील का, जो पिछले दो साल से तो बहुत अच्छे नंबर करते हुए दिखा रहा है और इस समय जो पोजीशन बनती हुई नज़र आ रही है 16,700 करोड़ का नेट प्रॉफिट इस शेयर के अंदर दिखाई दे रहा है। तो ऑलमोस्ट मैंने ज़्यादा ही शेयर आपको दिखा दिए। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो रिलायंस इंडस्ट्रीज़, ONGC, TCS तीन हो गए, उसके बाद टाटा स्टील, IOC, HDFC ये छः हो गए, उसके बाद इंफोसिस, वेदांता, पा, पावर कॉरपोरेशन आपके नौ हो गए और JSW steel ये आपके दस हो गए। तो यहाँ पर इसके अलावा भी एनटीपीसी एक सरकारी कंपनी, आईटीसी कंपनी को भी आप जानते हैं, आईसीआईसीआई बैंक को भी जानते हैं, जिसके भी नंबर इस समय जीरो दिखाई दे रहे हैं क्योंकि due to some technical error में भी हो सकता है, कैलकुलेशन अभी आई नहीं होगी। इसके अलावा एचडीएफसी दोबारा से आता हुआ, तो दो ट्विन है, ट्विन को आप अच्छी तरह से जानते होंगे, एचडीएफसी बैंक और एचडीएफसी दोनों आपस में बड़े नंबर के साथ टॉप ट्वेंटी के अंदर आते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो इस हिसाब से समझ सकते हो कि बीच में इन दोनों के मर्जर की भी खबर आई थी। हालांकि दोनों एक ही चीज़ हैं, दोनों कंपनियां, एक एचडीएफसी और एक एचडीएफसी बैंक, दोनों अलग-अलग कंपनियां कॉरपोरेशन के अंदर हैं, लेकिन आप समझेंगे ये दोनों धीरे-धीरे मर्ज होती नजर आएंगे और जब इनकी कैपिटल इकट्ठी होगी तो ये नंबर वन पोजीशन ऊपर की तरफ भागती हुई दिखाई देंगे। विप्रो को आप देख सकते हैं, steel authority of India limited को देख सकते हैं जिसमें बारह हज़ार करोड़ का नेट प्रॉफिट निकलता हुआ दिखाई दे रहा है। कोल इंडिया को देख सकते हैं, सरकारी कंपनी है दोनों की दोनों। तो इस हिसाब से इन सभी के अंदर अगर आप देखें GAIL आता हुआ नज़र आ रहा है। तो टॉप ट्वेंटी के अंदर अगर आप देखें तो GAIL, कोल इंडिया, सेल, तीन कंपनियां यहाँ पर हो गई। उसके बाद एनटीपीसी चार, उसके बाद पावर पाँच, उसके बाद आप देखेंगे ओएनजीसी, छः कंपनियां जिसके नंबर वन पर आप टॉप ट्वेंटी के अंदर छः कंपनियां सरकारी कंपनियां हैं जो इतना बढ़िया ज़बरदस्त रिटर्न देती हुई दिखाती है। उसके साथ साथ आपको Bonus और Dividend भी भर कर देती है। सरकारी कंपनियों का एक फ़ायदा होता है कि वो आपको साल भर Dividend भी देते रहते हैं और दो चार साल के अंदर एक बार आपको Bonus भी दे देता हूँ। तो यहाँ पर डबल Profit होता हुआ नज़र आ जाता है। इसके साथ आर ए सी जिसकी मैं बात कर रहा था, रूरल इलेक्ट्रॉनिक कारपोरेशन, ये आप पावर ग्रिड ग्रिड का छोटा भाई समझिए और पावर फाइनेंस के साथ भी ये अच्छी तरीके से भागता हुआ नज़र आता है। तो यहाँ पर एक तरीके से 115 पर इस समय इसका शेयर चल रहा है, 10,000 करोड़ का नेट Profit है। और पावर फाइनेंस की बात करें एक सौ सैंतालीस रुपये का इसमें प्राइस चल रहा है, 10,000 करोड़ का यहाँ भी नेट Profit निकलता हुआ दिखाई दे रहा है। हिंदुस्तान जिंक, एन एम डी सी, ये सभी सरकारी कंपनियाँ हैं जिसके अंदर बढ़िया रिटर्न इस समय निकलते हुए दिखाई दे। तो ये लिस्ट ख़त्म नहीं होने वाली है, आपको चूज़ करना है कि आपको इन्वेस्टमेंट कहाँ करनी है। तो आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि इन्वेस्टमेंट वहाँ कीजिए जहाँ लंबी Growth के, जहाँ बढ़िया Profit निकलते हुए दिखाई दे रहे हैं। कंपनियों के ऊपर स्टडी कीजिए और कंपनियाँ स्टडी करने के लिए आप मेरे चैनल को हमेशा फॉलो कीजिए, जहाँ पर एक नई वीडियो आती है एक नए टारगेट के साथ, नई सोच के साथ, नई न्यूज़ के साथ।